सब्सक्राइब नाउ और प्रेस्टी पर लाइकन वेशन अप्डी रॉम मारूला क्लास चलिया यह सुरू करते हैं आज का इंट्रेस्टिंग टॉपिक प्रॉबिल्टी ठीक है लेक्चर बन है आज का तो लास तक जाएंगे और देख लेते हैं कि आज हम लोग करने का हवाले हैं पहले लेक्चर में तो फर्स्ट लेक्चर से सुरू करेंगे दो बेसिक कॉंसेट और प्रॉबिल्टी हम लोग थोड़ा सा पड़ेंगे जदा नहीं टम्स इंपॉर्टेंट्स क्या होंगे बंदब किस तरीके से प्रॉबिल्टी को हम अच्छे से आसानी से समझ पाएं ठीक है तो बहुत दार डीप में नहीं जाएंगे और बहुत इजी और सिंपल वे मी रहेंगे ठीक है पुड़ा एक्स्प्लेनेशन करेंगे फिर हम लोग बहुत छोड़े होड़े टम्स में कुश्चन को डिफाइन करेंगे और आप से जैसे कि यह कुश्चन से देख सकते है यह सबसे पहले बिगनिव में कुश्चन कैसे होना चाहिए सेंपल स्केस इवेंट क्या होते हैं कैसे निकार आप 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 करें करें ठीक फिर कुश्चन लेंगे जो बैसिक फंडामेंटल पर हैं तो सबसे अगर आपने शुरुवात प्रॉबिल्टी की है या करने वाले हैं और आप प्रॉबिल्टी से डरते हैं तो इस वाले लेक्चर को जरूरू देखें बदब आपको प्रॉबिल्टी का वो डर जो है वो फोविया है वह आपका सबसे पहले हम निकालेंगे ठीक है क्योंकि फोविया हो हमारे दिवाब बना जाता है तो सारे टाइप दॉश्च टाइप के एक हमने लेक्चर में कुश्चन को किया है इसका असाइनमेंट भी आपका हम लोग ऐसे जाएंगे और आपको चलिए तो सुरुवात करते हैं आज का प्रॉबल्टी का टॉपिक जो इंट्रोडेक्शन है और आज का टॉपिक मुझी लगता है कि आज सुरुवा इसके बात करेंगे फिस सैंपल स्पीज क्या होता है अभी हम इसके बार बात इसलिए नहीं कर रहें डीप में कि पहले हम समझें कि एक्जैक्टली होने का बाला है प्रॉबल्टी ऐसा नहों कि बहुत डीप में चले जाए और फिर वही कन्फीजन और बने रहें तो सिंपल वे में जाएंगे जैसे के कुश्चन के सारे हम दो बढ़ते हैं ठीक अब सपोर्ज यहां पर उसने बोला कि अब बैग कंटेंस फूर ब्लैक एंड टू ग्रीन बॉल्स तो उसने कहा कि भाई एक बैग है और बैग में फूर ब्लैक बॉल हैं और कुश्चन को पढ़ें एक बार ट्राइब कर सकते हैं अगर आपको फिर ग्रीन बॉल है दो यहां पर ग्रीन बॉल उसने लिए ठीक और ग्रीन बॉल उसने दो ले लिए ठीक जीवन और जी टू ठीक अब बॉल इस टेकन आउट आप दिस बैग एट रैंड़नम का मतलब क्या है ठीक है तो देखो रैंड़नम वर्टाम अमें अमजना यह बारे में समझना होगा सेंपल स्पेस और रैंडब एक्सपेरिमेंट जैसे आप देखो कि टू क्वाइन साथ तो सेंपल स्पेस क्या है और इवेंट क्या है यह पता करना है ठीक वाहिंस तो सबसे पहले जैसे कि हम लोग एकस्पेरिमेंट से चलेंगे ठीक किया चलेंगे एकस्पेरिमेंट तो एक हम example की थूप उसको आपको सिखाते हैं ठीक है यसे आपको clear होगा बहुत अच्छे से सपोस्थ एक dice हमने ली kelly dice ठीक जो dice हमने यहाँ पे show की है देखो यहाँ पर यह की डाइस लिए है सिंपल जो एक पासा होता है जिसे हम लोग काफी गेम खेल रहे होंगे तो उस डाइस को जब हमने क्या किया फेका तो यह है ट्राइल क्या है ट्राइल ठीक है भी डाज गीवधर कर रहा है झायज यह फेक रॉआ है डाइस को फिकना है। ट्राइल स्ंवनेह आप यह ले रहे हैं यह आए एक्सपेरिमेंट है कि आ और random experiment तो जैसे कि lab में हमारे experiment है science के experiment है वो सब deterministic है मलदा पता है हुनका out comes क्या है पता है जैसे कि Newton's law बह समझें Newton's जो law है हमारा every action have a reaction तो 100% उसका out comes पता है हमें उसका हमें पहले पता होता कि हम करेंगे तो रिजल्स क्या आएगा रैंडम एक्सपेरिमेंट मैं हमने एक डाइज को यहां पर फिगर आउट किया तो अब डाइज भी फेकेंगे तो हमें possible outcomes पता हैं समझना possible outcomes पता हैं कि एक दो तीन चार पांच और छहएकि इन में से ही कोई आएगा मगर एक कब आएगा दो गाएगा तीन चार से में से कन आए यह यह नहीं पता है इसलिए यह एक्सपेरիमेंट होते हैं रैंडर किये जाएं बदब आप Newton's law कभी भी लगाएं ठीक है आइंस्टाइन रूल कभी भी लगाएं ठीक है कभी भी आप यह सारे साइंस के रूस लगाएं आपका रजास कभी भी चेंज नहीं होगा 100% है यहां पर possible outcomes में तो यारी कि जहां पर किसी experiment से बहुत सारे आउटकम जुड़े हैं और उनमें से कोई एक कोई भी आ सकता है किसी टाइम पर तो होता है रैंडनम experiment तो रैंडनम अजब भढ़ते हैं तो आप हमें सीकना है ड्रायाइल क्या सेखना है ट्राये तो ट्रायल का मतलब क्या है कि दखाना नहीं है dense 001 को फेक है एम यह को हुचालें यह कार्स का निकालें तो यह सब क्या है ट्रायल है क्या है बाद स्म chat parlar आप ट्राइल के बाद जब डाइस फेक दी गई तो अब हमारे पास क्या आएगा 1, 2 आ सकता है 3, 4, 5, 6 तो देखो अब यह जो 1 है यह 2 है यह 3 है यह 4 है यह 5 और यह 6 यह क्या है मारे event है यह क्या है मारे event है वजब जो experiment बना हुआ है तो 6 events मिलके बना है कितने events मिलके बना ही है experiment dice वाला experiment थोड़ा सा बास आपको थोड़ा स्थेवरी की तरब ले जा रहे है ठीक है 1, 2, 3, 4, 5, 6 यह सारे मारे क्या है जिसे हमने दिखाया है यहाँ पर events events में हमारे simple events है तो जैसे simple event में क्या वाद आया गया ध्यान दे simple event में जैसे कि dice की case में जैसे 1 ठीक coin की case में अगर coin की case में देखें तो had यह simple event है tell क्या है simple event है अब दोग compound event में थोड़ा सा confusion होता है compound event को लेके लोग compound event को लेके क्या आप मानते है चारतर लोगों के दिवाब क्या बनाए वहाँ ही प्रॉलम है जैसे उन्होंने बोला कि compound event का मतलब है कि जैसे two coins उच्छा ले गए कितने उच्छा ले गए उन्होंने का कि two coins उच्छा ले गए तो head tell आना head tell आना यह compound event गलत ठीक है क्योंकि यह गलत है पीछे देखो एक हमने figure दिखाया है coin के case में किस case में 3 coin के case में यहाँ पर हमने लिया है 3 coin के case में 3 coins के case में लिया है तो देखो यह head head यह एक simple event है क्या है simple event है मतलब 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 यह simple event है तीन बार head होना या एक बार टाई लोग दो बार head होना यह compounding नहीं है ठीक है यह बार दिमाग से निकाले जैसे compounding क्या होगा कि a die is tossed जैसे बोले जाए a die die is tossed tossed getting even number even number अब जैसे even number को आप define करेंगे तो even number में दो भी आ रहा है चार भी आ रहा है छे आ रहा है तो जब एक से अधिक element इवेंट्स मिल जाए तो compound event मेनेगा पास समझे के नहीं जैसे यहाँ देखो compound event का एक और example कि इन केस आप dice इन केस आप dice ठीक डाइस के केस में multiple आप 3 multiple आप 3 तीन का multiple आप तो तीन भी है और छे भी है ठीक है तो दो event हमारे एक तीन और छे मिला तो क्या बना compound समझे कि नहीं तो यह सारे example compound event के थे अब आगे देखते हैं अब हम लोग फड़ाबर questions के solution भी जाते है sample space क्या होगा तो sample space हो समझ जाएंगे यानि कि सारे event को मिला देना तो अब यहाँ पर क्या होगा अब wall निकाली गई तो क्या कहा सकता है B1, B2, B3, B4 और G1 और G2 तो यह हमारा हो गया sample space अब सारे event को एक set में लेना ही sample space है अब ball being black तो event क्या होगा यहाँ पर black ball हो तो B1, B2, B3 और B4 तो यह event है इसकी तो sample space में ही होता है यानि सारे event किसके subset होगे sample space के event जो है वो subset किसका है इसका बहुत समझे न ठीक है कोई भी experiment लिया जाएगा sample space create कर देगा ठीक यहाँ पर देखे जिस two coins are tossed तो coin 1 के लिए क्या होगा head और tell फिर coin 2 के लिए क्या होगा फिर इसके साथ head और tell और head और tell तो sample space देखो क्या आया sample space को हम S से denote करते हैं किस से denote करते हैं S से denote करेंगे तो क्या आया एक तो head head आया द्यान दे ना और देखो यह head tell आया आप head tell और tell head में अंतर रहे बहुत से लोग इसमें confuse होते हैं यहाँ पर आया tell head ठीक क्यूकि पहली वाले coin पर head आया तब यहाँ पर पहले वाले coin पर tell आया और यह आप दुसरे वाले coin पर tell आरहा यहां दूसरी object है फिर यह है smplace हो गया ठीक है अब से भूला event से ट्रिक्स करेंगे ख्रूप 5 है तो आपको यह लगाना और अंसर देना है तो एम उसे लगाता है या कंण सर गरंसाय चाहिए तो तो sample space निकालिए और वो वाला event describe करें जिसमें two tails हो और one head हो ठीक है और number of elements in this experiment तो experiment में कितने elements होगे ठीक यह आप try करें पहले ठीक अब देखो यहाँ पे निकालना है कि probability of getting equation फोर्थ पर चलना है आप option देख सकते हैं A B C D इन में से आप try कर सकते हैं अगर आपको थोड़ा सा भी आ गया हो अब देखो probability of getting the sum as a prime number when the two dies are thrown together ठीक अब दो डाई का साथ में फिक ही जाती है बास समझें और यह हमने उपर दिखाया भी है टू डाइस के केस में टू डाइस के केस में दिखाया गया है कि sum क्या क्या बन सकत है वन के साथ क्या बन सकता है गहूँँए गोम के साथ क्या बन सकता है 21 212 13 13 14 1516 ऐसे दिखाया गया है तो सारे केस एक दो तीन चार पांच और चे एक के साथ 6 है यह 6 जिशुक्स है यह भी 6 है ये 6 है यह जोंद हो 36 इतने हो थिखर 96 न इनश है और पॉसिबल इवेंट्स क्या है 36 कितनी है यह जो भी होगा वो आउट आप 36 में ही होगा आउट आप 36 मतलब 36 में होगा यह 36 से डिवाइड कर देंगे अब उसने बोला कि सम क्या है प्राइम नमबर है तो इसके लिए एक ट्रिक आप सीख सकते हैं देखो ट्रिक क्या है यहा आप देखो क्या सम और टू डाइस ठीक है सब टू डाइस क्या कला सकते है सम टू हो सकता है थ्री यह सकता है फोर हो सकता है 5, 6 हो सकता है, 7, 8, 9 हो सकता है, 10 और 11 हो सकता है, मतरब 12 पर क्या, 2 से कितना मेगजिन सम हो सकता है, 12 तक, number of times, number of times, कितने बार होगा, तो sum two कितने बार होगा, एक बार, ठीक, वन टाइम फ्री टू टाइम्स मतलब बढ़ता जाएगा देखो एक हुआ दो हुआ फिर कितना फिर बढ़ाईए तीन फिर बढ़ाईए चार फिर बढ़ाईए पांच और साथ जो होगा वो छे सबसे ज़्यादा बर तो यहाँ पर यह increasing होँए बढ़ेगा फिर आप घटाईए जो आठ बनेगा वो पांच बार फिर यह चार बार फिर यह तीन बार बनेगा यह बनेगा दो बार और 12 एक बार कैसे यहाँ देखो कैसे 6,6 से ही 12 बन पाएगा ठीक है अब जिसे बन बन बनेगा बन टाइमस कैसे बनेगा 1 यह बन पाएगा ना ठीक है तो समय जब प्राइम नंबर चाहिए था हमें तो प्राइम नंबर क्या है दो होते हैं, 3 है फिर उसके आद पांच है फिर बन रहा साथ हैं, और फिर 11 है तो यह दो कितने बार आ रहा है एक दो तीन तीन और चार साथ साथ और छे तेरा और तेरा और दो पंदरा ठीक है तो प्राइम नंबर कितने बार बनता है पंदरा बार अलब कौन कौन सा दो या तो सम बने तीन बने पांच बने साथ बने ग्यारा बने ठीक है तो हमने बोला दो बनेगा एक बार, तीन बनेगा, दो बार, पांच बनेगा, चार बार I think, चार बार देखो, और साथ बनेगा, छे बार, और ग्यारा बनेगा, दो बार, ठीक है, तो यह, तो यह पुर्ण टोटल होए, पंदरा प्रेशेस, तो आउट आउट आप 36 पें 15 बार इंदरा गेस यह समस्क्राइब ने चीज़ को कि एक यह की बार न हो यह यह जा रहा है यह सम बन रहा है रहा है सब्सक्राइब सम्का बन रहे हैं यह साथ जो बन रहे हैं देख यहां पार दिखाएगे ना तो seven times six times seven बनता है ना diagonal में अब देख यहां पर एक bag contains इस question को लगाते हैं bag में आप try कर सकते हैं इस question को साथ सा try भी कर सकते हैं रेड बॉल कितनी है 4 है R1, R2, R3 और R4 ठीक है और ब्लैक बॉल कितनी है 3 ब्लैक बॉल है ठीक B1, B2, B3 ट्राई करते रहें बॉल इस डॉन एक रेंडम तो देखो बॉल ड्रॉ की गई तो बॉल ड्रॉ की इस बैक से बॉल ड्रॉ करनेंपर हमारे पास 4 प्लस 3 यानि 7 आउट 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 आउख 7 में चलना है अब प्रॉबल्टी है अब बॉल इस ब्लैक तो ब्लैक बॉल कितनी है 3 तो 3 बाई 7 आया ना समझेगे नहीं 3 बाई 7 तो आउट आउट आउख तो अब हम देखो बताया था वहाँ पर जो लास में हमने दुबारा उसकी फिर से प्रैक्टिस कर सकते हैं वन कोईन फर्स्ट कोईन के लिए क्या था है डॉर टेल सेकेंड के लिए यह जो हमारे ट्री बना हुआ है ट्री बना ट्री इस्ट्रक्चर इसको जुरूर आप सीख लिए यह काफी हल्फुल होता है ट्री इस्ट्रक्चर क्या है कि फर्स्ट कोईन के लिए है टेल फिर क्या है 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 डॉर टेल फिर है डॉर टेल फिर इसके बात क्या जाएगा last वाले coin के लिए last coin के लिए head or tell head or tell head or tell head or tell ठीक, तो total हमारे पास दोगो branches कितनी आई total branches हमारे कितनी आई 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 जैसे 3 coins अगर उचा लेंगे 8 हमारे पास possibility आई उसमें से आप देखो हमें चाहिए किए two heads of one tell तो two heads of one tell क्या हो सकते हैं देखो हमें देखना है जिसे highlight कर देते हैं कौन कौन सी ब्रांचे से जो two heads, अब देखो head head tell हो गया है तो यह बढ़ हो गया मगर यह वाली जो ब्रांच है यह जा रही head head tell एक हो गई ठीक है इस वाली को फिर इसकी बाद देखो यहाँ पर head tell head इसमें भी two head है एक ब्रांच ही हो गई ठीक है अब यहाँ पर देखो यह तो नहीं है अब देखो यहाँ पर tell head head एक ब्रांच हमारी यह हो गई है बागी ब्रांचेस में नहीं है तो हमारे पास exactly कितने है एक दो और तीन जहां पर दो हैड और वन टेल आ रहा है तो यह क्या गया थ्री बाई एट कितना गया थ्री बाई एट आंसर क्या है एक ठीक नेक्स पे जाते हैं इसको ट्राइ गरिए कार्ड्स के ऊपर भी एक कुशन ले लेते हैं क्या क्या एक सेवन कार्स है रॉंट राइंट राइननम पर्म प्रम फेकवी तीच्छां देखो यह हंता है क्या है कहार्त जिसको पांड मोलते हैं यह बारा इस पेड जिसको पीलते है जिसको दो देन हिंदि न इसके इसकर்वे vi require 13 13 13-13 है सभी में 13-13 होते 52 बनके बनते हैं तो red card हमारे कितने हुए 26 और black card 56 हुए तो what is the probability that 3 will be red and 4 black तो देखो क्या गिया कि 7 cards है तो total हमारे पास पहले निकालें क्या निकालें हमें total निकालना होता है पत्ते हमारे पास कितने हैं 52 उसमें से कितने निकालें 7 तो selection 52 से 7 का selection कितने तरीके सोगा जो selection निकालना है हमें निकालना है तो 52 C 7 हो गया ठीक है अब हमें चाहिए क्या favor में हमारे क्या है favor में favor क्या है हमारा कि अब उन 7 पत्तों में से 7 पत्तों में से 3 तीन पत्ते कैसे हो red हो तीन पत्ते कितने हो red हो और 4 कैसे हो black हो ब्लैक कितने हो कितने हो 4 हो समझे ना तो अब हमारे पास red कितने है red भी 26 है और black भी कितने है 26 है तो अब हमारे पास favor में क्या आएगा कि 26 में से 3 आ जाए 26 में से 3 आ जाए और 26 में से कितने है 4 आ जाए समझे ना और 7 साथ आए तो बीच में क्या होगा multiply बीच में क्या हो जाएगा multiply क्योंकि साथ पत्ते होने चाहिए हमारे पास साथ पत्ते में से एक टाइम पर black हमारे पास कितने हो red हमारे पास हो 3 और black हो 4 और total हमारा काम क्या हुआ था 22C7 ठीक है तो यह हमारा answer आया फाइनली यह answer आगे ठीक है तो फाइनली आप solve करेंगे in terms of in terms of numeric तो यह वाला answer आपका match कर जाए ठीक है तो मुझे लगा आप समझ आगए हो यह favor में हमने का 7 पत्तों का divide कर दिया गया कि हमें red 3 चाहिए केवल और black 4 चाहिए अब red हमारे पास 26 होते हैं और 13 यह है और 13 प्लस 13 क्या होगा 26 और black भी 13 26 होते हैं देखें आपर इस question को देखते हैं six boys and six girls sit in a root arachnum find the probability that the boys and girls sit alternatively तो देखो पहले हमें sitting position देखनी है sitting position हमें total मारे पास exactly हो क्या गया है girls हमारे पास हैं और boys भी हैं क्या है girls है और boys है ठीक है girls हमारे पास कितनी है six है और boys कितने है six है total हमारे पास कितने हुए 12 persons 12 students persons अब 12 persons कैसे बिठा लेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा और बारा ठीक है 12 को आपस में हम interchange कर सकते हैं total ways हमारे पास क्या है factorial 12 हो गया है हमारे मतब total हो गया हमारा क्या हो गया total समझे ना टोटल तरीके हो गया कि 12 लोगों को बैठालने का हमारे पास कितना तरीका तो आउट आफ हम कितने में चलना है फेक्टोरील 12 में अब हमारे पास अब required किया हमारे पास favor में जो हमारे पास है favor में क्या है हम क्या चाहते है girls और boys कैसे आए alternate आए तो पहले हम लोग boys को पे डाल देते है किसको पे डाल दे है boys को 1 2 3 4 5 और 6 ये समझे ठीक है तो अब boys जो है हमारे boys 1 2 3 4 5 6 तो अब ये आपस में यहां पर इंटाचेंज हो सकते है कितने तरीके से factorial 3 6 तरीके से अब हमारे पास जोगो या तो ये space है बास समझे ना एक space ये है 1 2 3 4 5 और 6 जगए ठीक है या फिर क्या हमारे पास space है हम क्या कर सकते हैं हमारे पास क्या है या तो ये space है 1 2 3 4 5 इनके बीच में और 6 ये space ठीक है अगर हमने गल्स को यहां में ठाल दिया गल्स को कहां में ठाल दिया यहां पर एक 2 3 4 5 और 6 ठीक है तो गल्स वोईस गल्स वोईस गल्स गल्स अल्टरनेट हो जाएगा सबसे पहले गल्स फिर वोईस गल्स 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 वोईस और लास्ट में गल्स वोईस हो गई ना तो ये आपस में 1,2,3,4,5,6 अगर हमने यहां से गल्स नेक्स हमारे पास क्या है अगर हमने गल्स को यहां बैठाना शुरू किया यहां से बैठाना शुरू किया ठीक है यहां से बैठाना शुरू कर दिया सबहर है ना इधर बैठाना सुरू कर दिया गल्स हमारी यहांसे बैट रही है थीक है और यह तो अब हमारे पास दर् šastot entry का यहां सुरू होगा orschetevin फिक हुआ है तो या तो एक तरीका ये वा या एक तरीका ये वा ठीक है तो दू तरीके हुए उनमें से हर तरीके में गल्स कितने तरीके बैठेंगी गल्स कितने तरीके से बैठेंगी तरीके से समझे ना तो यह गल्स का हर एक तरीके में है गल्स कितने तरीके से बैठ रही है यह बॉइस का है और यह दू तरीके इसलिए है या तो हमारा फरस्ट जाएंगे फस्ट भी में जाएंगे फर्स्ट भी में जाएंगे फर्स्ट भी में देऊ ताम यह अब सबसेड इसे जा रहे है थिक है और सेकेंड केस में क्या है यहां पर गद से शुरुआत होगी ठीक है और दुसरे वाले केसमें बॉइस से सुरुवात हो रही है बॉइस से फिर उसके जाथ गल्स है फिर बॉइस है फिर गल्स है और ऐसे यह जा रहे है तो यहां लास्ट में जब गल्स थी और लास्ट में यहां क्या है बॉइस आगा है क्या जाएगा यहां क्या जाएगा और यहां क्या आएगा लास्ट इस पाले केस में गर्स आ जाएगी तो दो केस हैं दो हर केस में फेक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट सब्सक्राइब करेंगे तो आपका क्या आए गया सी आप्शन सही हो गया ठीक है यह लांसर सही था ठीक कि देखिया वाट इस दा चांस डैट अलीपियर एट रैंडम विल है 53 संडेज तो दो लीपियर ले रिया गया लीपियर में क्या है 366 डेज होते हैं कितने होते हैं 63 66 अलीपियर एट रैंडम तो लीपियर ले रिया 366 डेज हैं और हमें संडे बताने क्या दाने संडे और संडे कितने हो 53 तो आप दोंगों संडे तो हमारे पास दिन कितने एक दो तीन चार पांच छे और साथ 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 पढ़ेंगे तो हम क्या करें पहले हैं इनको टोटल लेज जो 366 एनको 7 से डिवाइड करें डिवाइड करेंगे तो हमारे पास जो कोष़े इंडा बदा भागफल जो आएगा फिप्टीटउ आएगा और जो रिमेंडर बचेगा रिमेंडर मतल्षे सेसफल अमारे पास के अतना है दो आया तो देख को 52 52 का मतलब यहां 52 week हो गए हमारे पास ठीक है weeks हो गए यानि कि आप 52 हमारे ये हो चुके हैं समझे ना 52 हमारे पास Sunday हो चुके हैं मतलब हर एक year में 52 Monday हो गए 52 Tuesday, 52 52 52 और 52 जब इनको जोड़ोगे तो आपके आप साज़ा 364 ठीक है Left जो बचे हैं Left Day Day कितने में बचे दो क्या हैं दो अब दो Day कैसे पढ़ सकते हैं Sunday Monday पढ़ सकता है क्योंकि बचा हुआ Monday Tuesday हो सकता है Tuesday Wednesday हो सकता है Wednesday Friday हो सकता है Friday Saturday हो सकता है Saturday Sunday हो सकता है ठीक है यह order पेर और बन सकते हैं, इन में से, समझे ना, अब इन में से देखो क्या है कि, 52 अब 53 संड, 53 है में संडे चाहिए, तो 53 संडे के लिए या तो ये पढ़ जा है, संडे मंडे, या संटर्डे संडे पढ़ जा है, ठीक है, तो साथ possibility है total हमारे पास, कितनी possibility है, ठीक है, समझे ना, क्योंकि ये तो 52 कंप्लीट हो चुके है, इन में कोई possibility है ही नहीं, ये 364 days हो है, इन में कोई no possibility, no possibility, मतलब इसे तो जाएगे, अब बचे लिए हमारे जो दो दिन है, यही possibility होता है कर रहा है, तो हमारे पास total case कितने है या पे, यहा देखो, टू डेज लेफ्ट थे, व वही probability decide करेंगे, probability decide करेंगे, क्यों, क्योंकि यही दो ही 53 संडे, वो संडे बनाएगा, 53 संडे ही बनाएगा, तो उन में से हमारे टोटल कितने case है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, संडे, मंडे, मंडे, त्यूजडे, त्यूजडे, वेंजडे, वेंजडे, थर्सडे, और पड़ेगा, वेंजडे, थर्सडे, और थर्सडे, फ्राइडे, थर्सडे और फ्राइडे, संडे, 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 साथ दिन हमारे पड़े, कितने बड़े, साथ, उन में से हमने बोला दो दिन ये वाले, दो ये पेर, संडे बनने के लिए एक पेर ये, ये अगर बनेग ऑटब इसे फूर इब में कि मेटῆ नहiny the propriety of two of them ऐफ देंक होगे यहां पर तोडा सा में स्प्रिंट हो गया है यहां तो तो आपने तूर्ड वाइव सो त्वाइव थो तो आमें कमेटिया फॉर तो टोल हमाण डियारा है जियारा सी फॉर मॉनमें से तूर आपने घाल्स तो पांच में से कितनी दो गल सहाँ जाए और थ्री या टू आप देम अगर होता है टू आप देम उच्छार बनाने है तो टू आप देम ब्वाइल तो सीक्सी ठीक है पर अब स्पिंट आप से कुश्चन हो जाएगा ठीक यहां देखें देलेटर अब आडिकल आरेंज्ट एट रैंडम आ पहले अर्टिकल को आरेंज करना पड़ेगा तो एक दो टीन चार पांच साथ ही सबीन और है अब उसमें पोजिशन कौन कौन सी होगी हम वह देख लेते हैं दूसरी चौथी और शटी इन पोजिशन पे कौन कौन जा सकता है आई है एक दो और तीन अभी आपस में अरे इधर दर भी हो सकते हैं मतलब सफ़ल भी हो सकते हैं तो तीन तीन लेटर्स हमारे पास है और तीन ही पोजीशन तर फेक्ट्ट्रीत तरीके से हो जाएगी मतलब यह आको पायई हो गई यह प्लेसे कोई दो चार हमारे बचे बारे के लिए बचे क्वांसोनेंट के लिए गजए क्या वाचे हैं क्वांसोनेंट के लिए चार पर यहां पर जा सकते ठीक है तो इसका answer आप match करा लें C option आपका match करेगा बाकी assignment भी चलते हैं लोग चलिए question try करें four coins are tossed together what is the probability that head will appear on and at least one of the four तो इसका आपका answer देना है चार बर coin उच्छाला गया है कितने बर उच्छाला गया है चार बर ठीक और उसमें से कम से कम head will appear at least one time करिए बाई answer हम आपको भी बताएंगे four cards dropped chance that dropped card should be one from each shoot one from each shoot का मलब है कि diamond जो आपका heart है वो तो एक हिस्से missing हो और जो आप पर स्पेड है spirit or club तो असभी से एक एक हो इससे एक हो इससे एक निकल जाए इससे एक निकल जाए और सभी के सब्सक्राइब करें नंबर के आपको पता होना चाहिए कितनी है वह प्राइम नंबर वाले जो है उपर रखी और टोटल यहां रखा जाएगा प्राइम नंबर वाले यहां रखें ठीक है सब्सक्राइब करते हैं तो लाइन में तरीके से बैठते हैं और सर्कुलर में सर्कुलर में जो होता है टो यह प्राइब गेटर के बाद तो बारा में से दो चले गएं दो एक हो गाए प्लस वन्त बचे लैप रिमैनिंग जो अब अब जो लास में होगा कमाई होने का टूगेदर के बाद तूगेदर के बाद बाद जो बचेंगे अब अगर वो टू पर्टिकुलर परसन साथ में हो गया है तो हमारे आइटम समसीडर करेंगे 11 कितने करेंगे 11 समझे के नहीं तो आप समझ गया होगे फैक्ट्विल 11 तरीके से टूट्विल ना है उसका आप निकाली जाने से 52 प्लेइंग कार्ड्स हैं वन कॉर्डर ड्राउन अट्रेंग वाद द प्रवाबल्टी देट इस आइधर किंग और कुई तो किंग आप समझते हैं चार किंग होते हैं ठीक है सभी का एक एक किंग होगा डाइमेंड का भी ए क्लब का भी होगा ठीक है तो यहां पर किंग होगे एक दो तीन और चार ऐसे कुईन भी होगी चार कुईन होती हैं फोर कुईन होती हैं करिए बैक अंटल फॉर प्लेग और फाइव रेड बास बास थ्री बास अड्राउन एट रेंडम तो तीन वाल इखटे निका ले गई और यहां और ब्लेक यह भी ट्राइए करें वाई तो डाइज आर थोन साविट अवाइट अव्य तो प्रावल्टी तो टोटल आप इसकोर अव शेवन दिया था तो टोटल सम कैसे वनता है एक दो से वनता है बारा तक अग्रूप अव इंवेस्टिकेटर्स तुग अफ यह सेंपल आफ नाइटी सेमनेटी चिल्डर्न फोर जर्नल पॉपुलेशंट फोर आफ फांड यह वन थाउजन बॉइस नाइटीन सेमनेटी तो गर्षा था तो अगर इंवेस्टिकेशन किया तो उनमें से अम देखा कि एक हजार बन थाउजन बॉइस है और नाइंटीन सेमनेटी टू निस सो बहातर गासा है तो चाइल्ड जो न्यूबॉंड में भी होगा वो क्या गर्ल होगी इसका आपको अधाना चलिए अच्छा कोश्चान है नॉन लीपियर के लिए बताए लीपियर के लिए ताब यह तो हम आंसर के अधा देते हैं अब लोग बाकि ट्राइब करें ठीक जुरू ट्राइब करेंगे इससे आपका प्रैक्टिस लेवल बन जाएगा फस्का देखो भी है कि कमेंट्स के दूब आप इसको टैली कर सकते हैं कमेंट जरू करें कहीं पर अगर आपको कंफ्यूजन कुछ भी लगे सेकेंड सेकेंड का सी मैच करा लिए और ट्राइब करें कि थर्ड का है आपका ए ठीक है कि फॉर्ट का फॉर्ट का भी है टू बाई लेवन कि फिप्ट का भी है ठीक है इसका सी यह बागी प्रॉब्लिटी का मैंने बोला किया और कोई अच्छा तरीका हो तो अब बताईए कर सेजिस करिए शिक्स का हमारा सी यह ठीक है सेवन का भी ठीक है एर्ट का भी है नाइन का ए है ठीक जहां पर हाइलाइट कर रहे हैं टेंद का ए है और जो मरा 11 लास्ट बन था उसका अंसर भी है ठीक तो भाई अभी तक प्रॉब्लिटी का यह लेक्चर पहला था ठीक बाकी बन वाई बन आपको बताते रहेंगे पढ़ाते रहेंगे बाकी आपके उपर है ठीक है प्रॉब्लिटी बहुत आट एक फूबिया है और काफी डिमानिक टॉब्लिटी रहता है यह ध्यां रखें अभी तक अगर आप प्रॉब्लिटी को कंबाइंग करें और सेट थीरी बगर आप मिलाएं तो काफी सारे कुशन्स एक्जाम लेवल में पूछे जाते हैं ठीक है तो आज का लेक्चर आपको गैसा लगा जरू क्या है नेक्स्ट अब क्या अप्टेशन चाहेते हैं जुरूर मारूला क्लासिस के कनेक्ट में रहें ठीक थाइंक यू